अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे। आज ही हम बनाने लगे हैं boneless chicken achari handi. बहुत आसान, बहुत मज़े की और फ्लेवर्स की भरी हुई ये हांडी बनकर तैयार होती है। स्टार्ट करते हैं रेसिपी को। एक पाव चिकन है जिसको मैंने क्यूब्स में कट कर लिया हुआ है। एक साइज़ के रखेंगे ताकि बोटी अच्छी तरह से गल भी जाए। एक पाव चिकन है जिसको हमने अच्छी तरह से क्यूब्स कर लिया है उसके साथ ही इसमें ऐड कर देंगे जी तीन टेबल स्पून भर के दही के। इससे चिकन बहुत जूसी बनता है और अंदर तक गल भी जाता है। साथ ही इसमें एक टेबल स्पून भर के हमने ऐड कर दिया लहसुन अदरक कुटा हुआ। अब इसमें मसाले ऐड करते हैं, एक टीस्पून नमक, एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर और हाफ टी स्पून हल्दी। बिल्कुल फेल प्रूफ रेसिपी है, इतनी फ्लेवरफुल ये बनती है, इतनी मज़े की बनती है, आपने फ़ैन हो जाना है इस रेसिपी के। ये जी हमने मैरिनेशन करके इसकी साइड पे रख देना है। इसको बहुत ज़्यादा देर मैरिनेट करने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट जब काम स्टार्ट करेंगे ना रेसिपी का उस टाइम पे मैरिनेट कर लो, बाकी मसाले हम बाद में करेंगे। ये जी ज़बरदस्त इसकी मैरिनेशन हो चुकी है। ये जी अब हमने एक टेबल स्पून भर के इसमें घी का शामिल कर दिया है और साथ ही एक छोटे से साइज़ का हमने प्याज लेना है, उसको बारीक बारीक हमने चॉप कर देना है। इसके साथ फ्लेवर इतना इन्हेंस हो जाता है इसका, आप एक दफ़ा इस तरह से ट्राई करोगे ना इस हांडी को, मैं कहती हूँ आपको मज़ा आ जाना है। ये जी हमने इसको ट्रांसलूसेंट सा करना है। अब इसके अंदर मसाले जाएंगे जो अचारी मसाले हैं, हाफ़ टी स्पून कलौंजी, हाफ़ टी स्पून मेथड़े और बिल्कुल वन बाय फोर टी स्पून के करीब हमने सौंफ लेनी है। उनको हमने कर लेना है बारीक बारीक चॉप, बिल्कुल पाउडर नहीं बनाना। इस तरह से मुंह में आता हुआ ये मसाला इतना मज़े का लगता है, इतना मज़े का लगता है ना। ये जी हमने इसको तकरीबन थर्टी सेकेंड्स के लिए प्याज के साथ भुनना है। प्याज का कलर चेंज नहीं करना, ट्रांसलूसेंट रखना है हमने। थर्टी सेकेंड्स तक इस मसाले को हम इसके साथ भुनेंगे। अच्छा, अगर आप बनाना चाह रहे हो ना मटन के अंदर या बीफ के अंदर या अचारी कीमा, सेम रेसिपी को फॉलो करते हुए सिर्फ आप मीट चेंज कर दोगे ना, रेसिपी यही रहेगी। ये जी दो मीडियम साइज़ के टमाटर, इनको हमने पेस्ट बना लेना है, छिलका रिमूव करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। टमाटर आजकल बहुत अच्छे आए हुए हैं मार्केट में, जस्ट इसको हम ब्लेंड करेंगे टमाटर को और इसके अंदर ऐड कर देंगे। अब हमने टमाटर को तब तक इसमें कुक करना है जब तक कि घी सेपरेट नहीं हो जाता मसाले से, ठीक है। बहुत सी रेसिपीज़ हैं जो चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड है, मैं आई बटन में लिंक कर दूंगी, डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी, प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप चैनल पर जाके चेक कर लेना, वहाँ से आपको मिल जाएंगी। ये जी घी छोड़ दिया था मसाले ने। अब हम इसके अंदर चिकन ऐड करके चिकन को कुक करेंगे तकरीबन थर्टी सेकंड्स के लिए। बोनलेस चिकन है, ये बहुत जल्दी कुक हो जाता है, इसको बहुत ज़्यादा कुक नहीं किया जाता, जितना ज़्यादा कुक करेंगे उतना चुई हो जाता है, ठीक है। इसको सॉफ्ट एंड जूसी रखेंगे हम। थर्टी सेकेंड्स तक हम इसको मसाले के साथ कुक करेंगे, उसके बाद हम इसको ढक देंगे। इसको आप सर्व कर सकते हो खमीरी रोटी के साथ, उफ बहुत मज़े की बनेगी। इस तरह की हांडी आजकल बहुत ज़्यादा आपको मिलती है, जब नाश्ता करने के लिए जाते हैं ना तो नाश्ता पॉइंट्स के ऊपर इस तरह की हांडी हो जाए, क्रीमी हांडी हो जाए, वाइट हांडी हो जाए, ये सब एक ही तरह से बनती हैं। सबकी रेसिपीज़ मैं आपके साथ शेयर करूंगी इंशाल्लाह। ये जो चिकन को हमने ढक कर पकाना है अब तकरीबन तकरीबन दस मिनट के लिए। चिकन खुद ही पानी रिलीज़ करेगा क्योंकि इसको हमने दही के साथ मैरिनेट किया हुआ था और इसका एक सीक्रेट मसाला जो कि इसके सारे फ्लेवर्स को एकदम बूस्ट कर देता है वो हमने इसके ऊपर एंड पे डालना है। इसको हम गार्निश करेंगे अदरक के साथ और हरी मिर्चों के साथ। हांडी के ऊपर धनिया गार्निश नहीं किया जाता, अगर आप करना चाहते हो तो आप कर सकते हो। इसके साथ आप बना लो दही वाली चटनी जो धनिया और पुदीने वाली होती है, बहुत मज़े की लगेगी इसके साथ। ये जी चिकन ने अच्छी तरह से पानी छोड़ दिया हुआ है। अब हम इसको पानी को ड्राई कर लेंगे, इतने में ये मसाला डन हो जाएगा हमारा।
उसके बाद हम इसके ऊपर स्प्रिंकल करेंगे जी एक चुटकी कसूरी मेथी। सिर्फ एक चुटकी कसूरी मेथी हमने डालनी है और इसका जायका कहाँ से कहाँ चला जाएगा। अगर आप चाहते हो तो आप इसके अंदर टू टेबल स्पून क्रीम के भी ऐड कर सकते हो, लेकिन मैंने नहीं डाले। अगर आप डालना चाहते हो आप डाल सकते हो, उससे थोड़ी सी ये क्रीमी क्रीमी सी हो जाएगी, ठीक है। ये जी ज़बरदस्त हमने इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दिया है कसूरी मेथी को, साथ ही हमने अदरक डाल दिया, हरी मिर्च डाल दी है, इसके ऊपर काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। ये थी जी आज की रेसिपी, मैं उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो मस्त लाइक कर दे, कोई भी प्यारा सा कमेंट छोड़ दें, कुछ पूछना है तो पूछ लें। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट कर दें, बेल आइकन को प्रेस करना आपने नहीं भूलना। Thanks for watching, अल्लाह हाफिज़।